राहूल और जयाव आज मैं इतना खुश हूँ कि फेर पाँ शब्द नहीं है बताने के लिए और यह छे साल के बाद अपने दोनों बेटों को एक साथ देखने का एक बाप को जो खुशी होती है ना तुम उसका अंदाजा भी निलगा चकते हैं बाबुजी रागूल जय जल्दी आये खाना तयार है आप लोग भी ब्लीज आये आओ पीटर जल्दी आयो खाना तयार है आँ भेई मेरे मिक्की माउस क्या खाएंगे क्लिया मिक्की बेला आपको क्यों यह हल्वा लीजिए ना नीत अने खाफ आफ आपके लिए ही तो बनाय डाला है इसलिए खाना इतना टेस्टी लग रहा सबको है यह क्या है अरे प्रकाश अंकल, आप यहाँ अंकल आश्ते, नमस्ते अंकल, नमस्ते अंकल, मैं तेज बीविंग में रहता हूँ, माप करना बेटा, मेरा ध्यान कहीं और था, कोई बात निए, अंकल आप यहाँ धूप में अकेले बैटके, क्या कर रहे हैं, बेटा सुनील, घर की चाव अरे नहीं, काम के वक्त उसको फोन करके परेशान मत करो, जैसी आपकी मरदी अंकल, लेकिन कम से कम आप आप अमारे घर पर आके इंतदार कर लीजे, मैं मुझे चलेगा, मुझे अकेला छोड़ दो आप आप सुनान मुझे घर भाह दो, घर भाहा है एक बाद बताईए, जी, आप सम लोग यहां पर खाना खाने बैठे वे, है ना, तभी यह हाथ खाने में गिना, जी सर, ऐसा ड्रावना हाथ तो हमने पहले कभी देखा ही ने, और सर हम तो एकदम से डर गे थे, सर, आपने हाथ तो देखा ही ना, सर, गला नहीं है लेकिन फूल बुरी तरसे सुक चुका है, बहुत बुरी हालत से काटा ही यह हाथ, जर यह हालत इस हाथ के है, वही सोच रहा हूँ, जिसका हाथ काटा गया है, उसके और शरीर के हिस्से का काख या होगा, सर क्या यह हाथ देखें हम पता नहीं लगा सकते कि यह आदमी का हाथ है यह किसी औरत का हाथ है यह तो सारूं के बताएगा उसका काम देखें जिस किसी का भी हाथ है उसका देखें जा रहे हैं अकेले में क्या बाते कर रहा है मुझसे बात कर क्या पता जलाबता जली बोस जिस किसी का भी हाथ है उसका डिये ने मरने वाले की कहानी पुकार पुकार कर बता रहा है ऐसी क्या कहानी बता रहा है सर सचेन जिस किसी का यह हाथ है उसकी उमर चाली से पैतालिस साल की है तो बॉस इसके साथ जो कुछ हुआ है उसे सोच करके भी रूंग्टे खड़े हो जाते रूंग्टे खड़े हो जाते क्यों सालों के सब इसके हाथ में से खून का एक एक कत्रा एक एक कत्रा निचोड निचोड के निकाल अगया है क्या कह रहे हैं सरा इतना कुछ किया गया इस बेचारे के साथ इसे मारने से पहले और ये ये सुईयां ये तारें ये सब इस हाथ के प्रेशर को वाल्यूम को और डेंसिटी को बता रहे हैं लेकिन सर्जब आदी मर चुका है और उसके हाथ में खोली नहीं तो प्रेशर कैसा है? एक डेंड बॉडी का भी एक मिस्चित वाल्यूम मिस्चित प्रेशर और मिस्चित डेंसिटी होती है लेकिन इसके मुर्दा शरीम का वो डेंसिटी, वो वाल्यूम और वो प्रेशर तीमों कम है और यहाथ देखो बहुत इस हाथ को देखने से लगता है कि किसी में बहुत की क्लीनिकली इस हाथ को काटा है जाओ मतलब किसी ऐसे आदमी ने एक काम किया है जो मेडिकल के बारे में जानता है शायद डॉक्टरी पेशे का हो सकता लेकिन यह है कौन यह जानने से पहले हमें यह पता लगाना होगा कि यह हाथ यहाथ किस आदमी का है और यह हमें इस हाथ के उपर मिली अंगूठी ही बता सकती है लेकिन सर, उस अंगूटी को तो जंग लग गया था ना? हाँ. अंगूटी को जंग लग गया था. इसी ने बहुत सो अंगूटी को ब्रिंजोम कारवाइड नाब के केमिकल में डाला है. ताकि इस अंग हट जाए और उस अंगुठी का असली रूप हमारे सामने आजाए इतने रूप यह एραची अंग। यह ए ढएक्वास यह एुद। यह एक्वास यह एए एक्वास ठीए एकदम साफ यह क्या है इस अंगुठ के अंदर दो अलफबेट्स इंग्रेव किये हुए है आर वी सर यह दो अक्षर आर और वी इनसे कैसे पता चलेगा उस आदमी के बारे में यही तो हमारा काम है ना फ्रेडी पता लगा ना सिर्फ इन दो अक्षरों से रोन वी फ्रेडी इससे भी छोटी सुदाग से हमें पता चल सकता है मुझे इन कौन है सर हो सकता है यह आर वी मरने वाले के नाम का इनिशिल हो हो सकते है और सचिन ये भी हो सकता है कि वो इनिशिल्स आर्वी पतनी के भी हो वो अंगूठी है शायद शादू की अंगूठी है सर एक और बात वो अंगूठी प्लाटिनम में बनाई गई थे सर ऐसी अंगूठी हैं आसानी से बाजार में मिलती नहीं खास ओर्डर देकर बनाई जाती है बिल्कुल सही बस उस अंगूटी का फोटोग्राफ शेहर में जितने भी जोरी है इन सब को बेज दो पता चल जाएगा किस जोरी ने वो अंगूटी बनाई थी और किस के लिए आरवी क्या सर सर एक बात समझ में लिए आरे है कि अगर यह घूनी खुनी हारवी को मारना ही चाहता था तो आसान मौत भी तो दे सकता था पिए काटने की ismeाफ था सर जीन मरने वाले के पहचान चुपाना चाहता था यहाचान चुपाना चाहता था सर सिर आपसे मिलने कुछ लोग आये हैं और वो कह रहे हैं कि अरजिंट है बुलाओ आईए नमस्ते सर आईए बताईए क्या बात है सर एक बहुती बड़ी मुसीबत आगी है बस आप ही है जो हमारी मदद कर सकते मुसीबत? कैसी मुसीबत? सर हम लोग मुतिलाल लगर की रोज सुसाइटी से आए हैं हमारे बिल्डिंग में एक बुजूर्ग रहते थे प्रकाश जी रहते थे मतलब क्या आप नहीं रहते सर कल तक तो थे सुसाइटी के पार्क पर बैठे वे देखा था हमने उनने बुरिया बिस्तर बान के बैठे थे तो आप लोगों ने जाकर उनसे पूछा नहीं कि क्या बात है क्या तकलीफ है पता नहीं सर हमने उनसे पूछा तो कुछ अजीब सा बढ़ बढ़ाने लगे सर उनके बाहर बैठने की कुछ ना कुछ वज़ा जरूर है क्या वज़े हो सकती है सर उनका सोतोलय बेटा सुनील भूत ही जादा बत्तमीज और जगडालू किसम का इंसान है वो सर हमने लगता है उसी नहीं समान सहित अपने पिता को गर से बाहर निकाल दिया है हसे पतानी कहा होंगे वो हो सकता है वो अपने ही घर वापस चले गए हों घर में चेक किया आपने हम लोग गए थे महांपे वोवा नहीं थे और हमने physician से पूछा तो उसने बोला कि उसे पता नहीं है सर उससे उनकी कोई परवाई नहीं है क्षिआ है ठीके, देखिए, आप लोग चिंता मत कीजिए, आप सिर्फ उनकी फोटो पे ज्वाईया में, हम देखते हैं, हम? सर, मालती नाम की हाउसवाइफ, इंद्रा नगर से गायब है, सर इंद्रा नगर से मालती और मोतिलाल नगर से एक बुजर्ग, दोनों के दोनों गायब है, इन दोनों के घर जाना पड़ेगा, पूश्ताज करनी पड़ेगी सर, हमने मिस्टर सुनील का घर अच्छे से चेक किया, प्रकाश जी नहीं है वहाँ पे, और नाई कोई ऐसा सुराग मिला है, जिससे प्रकाश जी के बारे में कुछ पता चल सके सर, मैंने कहा था ना, कि मुझे कुछ नहीं पता कि वो कहा चले गए प्रकाश जी तुम्हारे सौतेले पिता थे, तुम्हारे उनके साथ अकसर जगड़े हुआ करते थे ना, क्यों? सर, जगड़े होते थे, और किस घर में जगड़े नहीं होते इसमें सौतेली वाली बात कहसे आगे सर, सके बाब बेटों में पे तो जखड़ा होता है ना मैंने उन्हें हमेशा सके से ज़्यादा समझा अगर इतना प्यार था, तो पिर उन्हें बाहर क्यों चोड़ दिया सर, मुझे तो लगता है कि इन दोनों नहीं मजबूर किया होगा उन्हें कर चोड़ने के लिए अब क्या करें सर, हम, हम ऐसा क्यो करेंगे सर, आपको क्या लगता है, मैं अपने पापा के साथ कुछ गल्द करूगा सर, मैंने पापा को ढूड़ के लाजी चेस आप रकाजी को तो हम ढूड़ कर निकालेंगे निकालेंगे वो तो हमारा फर्ज है, लेकिन एक बाद याद रहना अगर पता चला, तुम लोगों ने अपने पिताजी के साथ कोई गैर बरताव किया है, तो अच्छा नहीं होगा समझे? सेर, ये बो लेटर है, जो मालती छोड़के गई थी तर बच्चो को अंदर लेखे जाओ मैं मालती, अपने पूरे होश में बिना किसी दबाओ के ये खत लिख रही हूँ मैं अपनी रोज मर्रा की आम जिंदगी से इस घर ग्रहसी से तगा गई हूँ और अपनी मर्जी से छोड़के जा रही हूँ मुझे माफ कर देना अग भी नए माफ कर देना राहूल कुछ दिन आप सबको बहुत तकलीफ होगी मेरे बिना मगर फिर आदत पड़ जाएगी मेरे वापस आने की उम्मिद मत रखना हमारा साथ यहीं तक ही था गई थी ना तब वो मुझे माम बिली थी तो मुझे उसका बर्दा कुछ अजीब सा लगा कुछ अजीब सा लगा मतलब कैसा लगा आपको मतलब वो बच्चे के सामने रो रही थी सर हमेशा अपना और पापा का खयाल रखना आप कही जा रहे हो क्या मैं भी चलूंगा आपके साथ नहीं बेटा मैं कहीं नहीं जा रही और रोते रहते उसने बच्चे को वैन में बिठाया और वो सबजीन आने के लिए चली गई और जाते जाते उसने अपना मोबाइल फून भी तोड़ दिया यह तो बड़ी अजीब मात है कैसे गई वो वहां से? वो आटो से गई सर और कहां गई कुछ पता चला मेरा मतलब है क्या? सुना अपने? नहीं मैं सुननी पाई सर चलो ठीक है थांक्यू वेरे मच सुचिन मोतिलाल नगर और इंदिरानगर के जितनी भी रिक्षा वाली हैं उन सब को प्रकाश जी और मालती के फोटोग्राफ्स दिखा हूँ इस्क्यूज में मैं सब इस आद्मी को आपने यह गहीं देखा किया? नहीं सेर इनको कभी नहीं देखा अरे अब ध्यान से देख के बताई हो सकता है कभी आपकी टेक्सी में बैठे हो? टेक्सी में तो दिन बार में बहुत लग बैठते है साब हर किसी का चेरा याद रखना मुस्किन रहता है शुक्रिया भाई साब आप देखे हैं ने कहीं देखा हैं आपने इस बुजूर्ग आदमी को तो मैंने पिंजर की खाड़ी के पास छोड़ा था पिंजर की खाड़ी? साब यौरत कलपका मेरे साथ मेरी ही आटो में गई थी अरे मैडम यहां इस सुल्सान जगा पे कहा रखवा दिया आटो आगे सारा जंगल ही जंगल है और साब एक और बात बताऊं वारतना मुझे बड़ी अजीब सी लग रही थी साब पूरे रास्ते रोती वी गई और मोटी डूंगरी की गुफा के पास इसने मेरी आटो रुखवाई और उतरके चली गई मैंने कहा भी के मैडम अपने बाकी के पैसे तो लेती जाहिए लेकिन उसने पीछे मुड़कर देखा ही नहीं बस जंगलों की तरफ बढ़ती चली गें साब जी सार अरे जैवंती ज़रा देखो देखो ज़र ये टैबन मोटी दूंगी की कुफा और पिंजर की बाड़ी सर ये दोनों इलाके तो बुलबाडी की जंगलों के आसपास हैं काफी सुनसान इलाका लग रहा है सर इस इलाके में 20 किलो मेटर तो जंगल ही जंगल है लेकिन ये दोनो ऐसे घने जंगल में उत्रे क्यों है वड़ी अजीब आत है रिंक पे आरवी गुदाय हो और नाम इतेन कुमार वो सकता है इस घर के किसी और सदस है के नाम के इनिशल्स होई है क्योंके उस जोहरी को पूरा यकिन था कि इस रिंक और इसी घर में से किसी ने दिया है जी कहिए नमस्ते हम सी आईडी से है सी आईडी अंदर आई जी इतन ठीक तो है ना कहा है वो आप उन्हें साथ नहीं लेके आए क्या आप पर संगूठी को पहचानती है संभा लिए अपने आपको संभा लिए अपने आपको मैं यह लिजए तेंक यू क्या बता सकती है कि इस अमूठी पर जो आरवी इनिशिल्स बने हुए इनका क्या मतलग है अपने माता पिता के नाम पी गुनवायता इन्हों सासुर जी का नाम राकेश था और सासुमा का नाम विनी था मुझे लग रहा था कि जरूर कुछ ना कुछ बुरा हो रहा है हितिन कभी मुझे बिना बताए घर से गाइब नहीं हुए क्या आप मुझे उन्हे मिलवा सकते है माम दरसल हमें उनका कटा हुआ हाथ बस कुछ मत बताईए मैं और कुछ नहीं सकती मैं जानती थी इतिन जिस रहा पे चल रहे उसका अंत अच्छा नहीं होगा हमें भी पता चल चुका है कि वो किसी गलत काम में शामरत है इसलिए आपने उनके गायब होने की रिपोर्ट नहीं दर्च कराई क्या प्लीज हमें पूरी बात साफ-साफ पताएंगी दरसल इन्होंने अपने कमपनी से 10 करोड का घोटाला इन्होंने वो पैसे कही और काम पर लगाये पैसे तो डूब गये लिकिन जब कमपनी ने उनके पास पैस की डिमार्ट की तो उनके पास नहीं नहीं थी. फिर? फिर क्या? कम्पनी ने इनके उपर केस कर दिया. हमारा घर निलाम होने के कगार पर आ गया. मुझे लगा शायद इसलिए तीन दिन पहले घर से गायब हो चुके है. और इसलिए आपने उनके गायब होने की रिपोर्ट दर्ज नहीं करा है? नहीं. 10 करोर रुपे जो हितेन ने कम्पनी से चुराए थे, वो किसी और ने चुकते किये. किसने? पता नहीं. किसी ने इनके कम्पनी के अकाउंड में वो रकम डलवा दी थे. और एक चिट्टी छोड़ी, कि ये रकम वही है, जो हितेन ने उनके कम्पनी से ली थी. बड़ी अज पश्तिदारों ने या दोस्तों ने हितेन को ढूनने की कोशिश नहीं की? कोशिश की ना. हितेन की गाड़ी भी मिली. गुलवाडी चंगल के पास. लेकिन हितेन का कुछ पता ही नहीं चला. गुलवाडी चंगल. सरी जंगल तो काफी डराम ना? प्रकाजी और माल्ती यहां क्या करने आया होंगे? वो सकता है उन्हें जहां सा देके लाये गया हो, या जबर्दर्स्तिर यहां में ले आया क्या हो. उश्या में वुदाब ती. वुदा बदी को? कर दो कि अगाओो हुआ कर दो एत दो अगे, कि अपडोरी में पने लेका कि अपलिए जी अपने हुआ। इतने सारे कपड़े, ये जूते हैं, oh my god. कुण देखा? oh no. ये खोपड़ियां, ये हट्ड़ियां, ये जंगल के अंदर चल क्या रहा है? कौन है? कौन है वाँ? क्या हुआ? वहाँ तो कोई नहीं है सर, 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 वहाँ पे कुछ था सर, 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 वहाँ पे कुछ था सर, संसान जंगल में कौन हो सकता है? ये, ये तो सारे कपड़े, जूते, और ये हड्डियों को देखकर लग रहा है, कि आलाग अलग उम्रो के लोगों को शिकार बनाया गया है? बहत खतरना कपड़ाती है, मासूम भोले भाले लोगों को यह बुलाके माँ डालता है तकार जी कब आगई है? ये अपने बीवी बच्चों की फोटो लेकर यहाँ पे क्यों है थे? ए, रुको! क्या हुआ? सर, सिर वहाँ पर, वहाँ पर कुछ अजीब साथा, सर गाड़ी क्या हुआ, सर? जो जंग ने कोई हाया है तुम लोग देखो जड़ा जाके क्या है क्या हुआ क्या हुआ हुआ परना क्या हुआ झाल झाल हितेन का कटा हुआ हाथ और उसकी गाड़ी मिलती है गुलवारी जंगल के आसपास समझ में नहीं आ रहा है पता नहीं क्यों सचे मुझे ऐसे लग रहा है कि हितेन का केस मालती का केस और प्रकाश जी का केस इन तीनों केसे का अपस में कोई ना कोई संबंध है कोई ना कोई संबंध है सर प्रकाश जी और मालती के बारे में कुछ और पता चला है क्या है सर ठीक हितेन की तरह ही प्रकाश जी और मालती दोलो करजे में थे प्रकाश जी की बेटे को पांच लाग रुपए देने थे और मालती जी का घर भी रखा था सर दोनों के गायब होते ही इन दोनों का कर्जा किसी ने चुका दिया कितेन भी कर्जे में था, मालती भी कर्जे में थी, प्रकाजी भी कर्जे में थे तीनों के तीनों गायब होते हैं, तीनों के तीनों आखरी बार दिखाई पड़ते हैं गुलवाडी जंगल के आसपास काम करते हैं उस लाइन पर गुलवाडी जंगल के लाइन पर जितने भी आटो रिक्षा वाले और टेक्सी वाले धंदा करते हैं सब को यहां लेकर आते हैं सब हम लोगों को क्यों बुलाया इसलिए बुलाया है कि हमें तुम लोगों की मदद चाहिए हम क्या मदद कर सकते हैं साब आपकी देखो खैर गाओं से गुलवाडी के जंगल के रासे बर तुम लोग अपनी अपनी गाड़िया चलाते हो है न साब टेक्सी तो पूरे शहर में घुंगती है हाँ लेकिन सारी टेक्सीया गुलवाडी भी नहीं जाती है सिर्फ वही गुलवाडी जाती है जो खैर गाओं से होकर जाती है हाँ साब गुलवाडी पर आकर तो रास्ता ही खत्म हो जाता है उसके बाद तो घना जंगल आता है साब बस तो उसी जंगल के बारे में हम लोग जानना चाहते हैं वैसे वो रास्ता वह सुनसान है ना? हाँ साब तो फिर वैसे सुनसान रास्ते पर ज्यादा लोग तो जाते नहीं होंगे गिने चुने ही लोग जाते होंगे है ना? हाँ साब बिलकुल तो एक बात बताओ, पिछले दो-तीन महीनों में, क्या तुम लोग किसी पैसेंजर्स को उस रास्ते पर लेके गए थे? याद करो? हाँ साब, मुझे याद है साब, मैंने पिछले तीन महीनों में उस रास्ते पर तो अलग-अलग लोगों को छोड़ा हैं मैंने भी एक सावारी को छोड़ा था साब, पिछले महीने साब, पिछले महीने मैंने भी एक सावारी छोड़ी थी, तो एक आदमी था तो क्या, लोगों के चेहरे याद आ रहे हैं तुमको? साब, चेहरा तो नहीं याद, अबर उसकी बाते जरूर याद हैं बहुत परिशान था वो किसी से फोन पर कह रहा था कि मैं आ रहा हूँ कुछ परिशानी तो नहीं होगी न साब मुझे याद आया मालती जी के अलावा मैंने एक लड़की को भी छोड़ा था और वो लड़की पूरे रास्ते रोती रही साब मुझे तो लड़की घर छोड़कर भाग कर आई थी हाँ साब और और गुलवाडी के रास्ते पर उतर गई वो मैंने अपने सवारी से बोला था यहाँ पर आटो और टेक्सी नहीं मिलेगा साब पर उसने कोई जवाब ही नहीं दिया सर यह तो बिलकुल प्रकाश और मालती के केसिज जैसा है आश्रया यह तीनो के तीनो के केसिज एक जैसे ही है और जरूर और भी ऐसी केसिज होंगे लेकिन हिते प्रकाश और मालती इन तीनो के जिसने भी करजा चुकाया है उसी ने इन तीनों को गायब भी किया है समझ में नहीं आ रहा है ये सब करने के पीछे है ये खोने का मकसद क्या है मकसद तो पता नहीं अबिजीत लेकिन इतना जरूर कह सकते हूं कि ये एक होट ब्लाड़ग मुर्डर है सोचा समझा कि आगया अपराद जो किसी पढ़े लिखे आद में ने किया है पढ़े लिखे आद में ने किया है पढ़े लिखे आद में ने कियो देखो इस कोपड़ी को किसी केमिकल में रुबो कर रखा गया था केमिकल में? ये या जंगल में कोई लैब खोल के रखी है क्या उसने? हो सकता है? एक मिर्ट एक मिर्ट एक मिर्ट इस देखा है? जोंकर मों पाइप कैसे आगी? देखे, नक्षा में तो कोई पाइप वगेरा नहीं थी वही ता? कहीं है पाइप भी मुन अपरादियोंने ते नहीं लगाई है काटो दुरेशा निखिल काडी की आवज उसी वक्त आई जब हम जंगल में थे यह कोई सयोग नहीं है मतलब मतलब मुझरम को भनक लग देती हमारे जंगल में आने की बले ही भनक लग गई हो लेकिन हमारे आतों से बचेंगा नहीं आपको मतलब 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 अज़ो को गाटके अस पाइफ में से खून बेजा जा रहा है अज़े एक आदमी का काम नहीं आई है पूरा का फूरा गिरो है अज़ पाइफ हमें उन तक पहुचाएगा सर मैंने मिसिंग परसंस ब्यूरो से पता लगा है सर जंगल के पास जो जो लोग गाइब हुए थे वो सब कर्जे में डूबे हुए थे जो जो लोग उस गुलवारी जंगल में गाइब हुए और सब कर्जे में डूबे हुए मतलब मेरा शक सही था यह कोई संजोग नहीं सोच समझ के बनाए हुआ प्लान है गर्जे में डूबे लोगों को निशाना बनाने का सर लगता है यह कोई सेरिल किलर है जो गर्जे में डूबे लोगों को ही अपना शिकार बना रहा है सर सचीन हो तो हम पता लगाई लेंगे ये प्रकाश, ये तेन और मालती, इन तीनों के फोन रिकॉर्ड चेक की है? Yes, sir. क्या पता चला? Sir, इन तीनों के फोन रिकॉर्ड में तीन नमबर ऐसे हैं, जो कॉमन है. किस-किस के फोन नमबर जैवो? Sir, दो नमबर तो बंद आ रहे हैं, और तीसरा नमबर किसका है, इसका पता नहीं चला है. लेकिन, sir, इस तीसरे नमबर से किसी जैया को फोन किया गया है, भडशो. तीसरे नमबर से जैया को फोन किया गया है? तो फिर लगता है जया की जान को खत्रा है जया की जान को खत्रा है श्रिया है पिस जया को फोन करो पूछो उससे क्या वो किसी करजे में डूबी है क्या जया निखिल यह देखो टायर के निशान टायर के निशान? अब टायर के निशान यहां है तो गाड़ी भी है कही आसपास होनी चाहिए गाड़ी? उस तरफ है समाल के यहां तो आसपास कोई नहीं है इंजिन अभी पिगर में मतलब जो कोई भी इस जीप में आया है यही आसपास है इतने सारे डबे हैं? यह तो असपतार का सामान है यहां इस जंगल के बीच क्या कर रहा है? वही तो अही तो झालो एंड़्यो क्षास घुल ए av shouldn't ए उड़्यो ए उड ए उड़्यो हुआ हुआ, हुआ है है, दॉफ देखो, क्या है, क्या बाता है तुब बोलो क्या वोलना चाहते बोलो तुम जाओ यहां से अभी चाप तुम भी गोली क्यों मारी हो विचारे डार की भाग गया वापसा कि इसको बचा लेंगे प्रकाश और मालती को बचाना जरूरी है तुम उनकी भी एसी आलत ना हो जाए खोली के आवास कि निखिला पूरी मुसीबत में तो नहीं कि नोने डोले के कैसे अभी तेजर से गोली के आवाज आई होता देखो प्लीज जब तक मुझे पैसे नहीं मिलेंगे तुम फोन पे ही रहना मुझे दुपान दिख गई मैं आ रही ने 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 तुम फोन मत रखना प्लीज प्लीज मैं बोच गई भाईसा वो मिठी का तेल दो ना मैं C.I.D. ओफिसर हूँ सीधे से बता दे किस के इशारह पे तुने मुझे बैग दिया वरना ससुराल के सेयर करनी पड़ेगी वो वो जा रहा है इंदिली कमिज वाला फोन पर मैं अरे शिता वो ब्लू सट वाला बस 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 बहुत गुमलिया तुम? कसी बीका लजए यजान वाल यद ड्म झाल झाल पाल झाल झाल ईक वाल ऑल प्रप्रेश कर दो बिट्टार वो कर दो हुआ है यूल है जो है यूल है नोफ फे युद्णि रहोत मुश्हार से घंवानी है तौन को सुपत है जोगों कि एके कर दो टहू नहीmm । इसकें कोपडि ओड़ भी जुद्सका…… अजब ऑफिए अजदगर एक वाद मुश्हाँड़ और ME ॉ vors पर्वा है य면 एहा कर दो की वास? लगी तोने करेंद मेंद अर एपनीश प्रुब एक खर्वब अुब अर्व झाल अर्व मेंद आर लिए एकैंद वाल दोल विशेंद प्रुब झाल विए प्रिब ठाम एक में पूर्वी उसका नकाव उसका ये साथ ही उतारेगा उतार उसका मास्क सर ये पूल लेटर है जो मालती छोड़के गई थी यह क्या करें सर हम इसा क्यों करेंगे पैसो की लालस में तुम इतनी गिरगल तुमने इंसानियोत को शर्मसार कर दिया यहां तक कि अपने पिता समान ससूर तक को नहीं छोड़ा तुमने मैंने जो कुछ भी किया लोगों के मर्सु से किया और उन्हें उनके मलिदान का दाम में दिया खलत लोगों की मजबूरी का नाजायस फैदा उठाया तुम लोगों ने उनके शरीर के एंगों का काला कारोबार कर रहे थे तुम लोग क्यों? जो कि आपके सारकार ने मेरा डॉक्टर का लाइसेंस कैंसर कर दिया था कमाल है तुम्हारा लाइसेंस रत कर दिया तो तुमने लोगों को मारना शुरू कर दिया तुम्हारे आड़े टेड़े एक्सपेरिमेंट ने यहाल कर दिया लोगों का शर्मानी चीहें तुम दोना को इतना नीचे गिर गें कि अपने घरवालों को तक नहीं चुड़ा तुम लोगोंने क्या गड़ते हैं सर विदेश की ग्रूप से पैसा ले चुके थे हम और जो अंगों ने चाहिए थे वो हमारे पास नहीं थे इसनी सोचा घरवाले ही से ही बड़े बड़े मुझिम देखे हमने बगर तुम लोगों जैसे घटिया सोच वाले लोग बाज तक नहीं देखा बीमार हो तुम लोग इस समाज में रहने लाइक नहीं हो किसमत अच्छी हुई तो इस जिंदे की बड़ जेल में सडोगे वरना असार तो यही है कि अदालत भासी देगी तुम्हें ले जाओ इन्हें इनका किसी अच्छी अस्पताल में इलाज करवाते हैं चोड़ चोड़ भूले कि अच्छी अच्छी सब्सक्राइब तो कर देम साथ इचान में होड़ा थिस ज़़का है